स्वागत है आपके अपने YouTube channel में एग्ज़ाम की तैयारी में। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं कि लेकर आए हैं delhi police constable का क्वेश्चन पेपर। जी हाँ, ये 2020 में जो भर्ती होने वाली थी उसका क्वेश्चन पेपर आ चुका है सैंपल में आपके लिए। ये क्वेश्चन पेपर एग्जाम्पल के साथ यानी सॉल्यूशन के साथ, हल के साथ है, उत्तर के साथ है ये क्वेश्चन पेपर। और साथ ही साथ ये क्वेश्चन पेपर पाँच तारीख बारहवां महीना 2017 का ये क्वेश्चन पेपर है और इसका आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, लेकिन पीडीएफ में सिर्फ क्वेश्चन होगा। और साथ ही साथ यदि आप इसका सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। ये delhi police constable का क्वेश्चन पेपर है। अगर आप भी हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे न्यू सब्सक्राइब का बटन दिया होगा, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि घर बैठे बैठे आपको हर एक एग्जाम का क्वेश्चन पेपर मिलता रहे, ताकि आपको भर्ती होने से कोई ना रोक पाए। चलिए तो आपको स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन पेपर सॉल्यूशन के साथ। आपको हर एक क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन बताएंगे और आंसर बताएंगे। सबसे पहले इसका सिलेबस क्या होता है, जैसा कि मैं आपको बता दूं, रीजनिंग के क्वेश्चन 25 होते हैं, 25 आपके साइंस के क्वेश्चन होते हैं, 25 आपके जनरल नॉलेज के क्वेश्चन होते हैं, 25 आपके मैथ के क्वेश्चन होते हैं। ये इसका सिलेबस होता है और आज वही सिलेबस मैं आप लोग के बीच में लेके आया हूँ और वन बाय वन करके क्वेश्चन बताता रहूँगा। चलिए पहले रीजनिंग से स्टार्ट होगा। रीजनिंग में पहला क्वेश्चन ये है, मिलान कीजिए, दरवाज़ा लकड़ी से संबंधित है तो कमीज किससे संबंधित है? कमीज का क्या बनता है? ऑप्शन में आपका दिया है कापर, बटन, कफ, कपड़ा। तो कमीज से सभी लोगों को मालूम है कि कपड़ा बनता है, ठीक है। बहुत ही आ, आसान आसान है, तो आप बस ध्यान से सुनते रहिए मेरी बातों को और आपको सारा क्वेश्चन आंसर का पैटर्न पता चल जाएगा कि एग्जाम में कैसा क्वेश्चन आता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ सिक्स देख लेते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि देखिए यहाँ चौदह छप्पन से संबंधित है, बारह अड़तालीस से संबंधित है और आठ बत्तीस से संबंधित है, छः तीस से संबंधित है। इनमें फ़र्क क्या है? चौदह चौके छप्पन, आठ चौके बत्तीस, बारह चौके अड़तालीस है, लेकिन यहाँ पे छः चौके चौबीस होता है, लेकिन यहाँ पे पाँच से गुणा हुआ है तो तीस है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं। यहाँ पे दिया है B L I N K I G P I R prince, मतलब इन शब्दों में जो यहाँ पे बी से आई आया है इसमें प्लस सात किया है, सात जोड़ दिया है, सात जोड़ने के बाद जो शब्द आता है उसे दिया है, तो इसके हिसाब से आपका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का ए हो जाएगा, ठीक है, ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका सेवन ही इस साइड। चलिए निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम युग को चुनिए। विषम युग को चुनिए मतलब उस शब्द को चुनिए जो सबसे अलग है। तो यहाँ पे ए बी सी डी में आप अंतर यही देख सकते हैं कि सबको जोड़ने पे 21 आ रहा है, लेकिन जब ए को जोड़ रहे हैं तो वहाँ पे 16 आ रहा है, तो इसका मतलब ए जो है वो सबसे अलग है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे यहाँ पे देख लेते हैं, चार का संबंध चौंसठ है तो छः का संबंध क्या होगा? चार का क्यूब चौंसठ और यहाँ पे छः का क्यूब आपका हो जाएगा दो सौ सोलह, ठीक। तो ये इसका आंसर आपका हो जाएगा सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट को आप देख सकते हैं। यहाँ पे कह रहा है दिए हुए आकृति में ये बताइए कि त्रिभुज कितना है, यानी ऐसा स्क्वायर कितना है, मतलब त्रिभुज कितना है। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन के हिसाब से आपका बी हो जाएगा, बी पाँच है। देखिए एक त्रिभुज, दो त्रिभुज, तीन त्रिभुज, चार त्रिभुज और दोनों को मिला के देंगे तो सिंगल हो गया। चलिए ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं। आपको यहाँ पे देख सकते हैं निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से वे शब्द चुनिए, मतलब जो अलग है उस शब्द को चुनिए, ठीक है, विषम शब्द आपको चुनना है। तो पहला हो गया कार हो गया, साइकिल हो गया, ट्रक हो गया और सड़क हो गया। सड़क सबसे अलग है। सड़क अलग क्यों है कि ये तीनों जो है चलती हैं, व्हीकल हैं और वो सड़क पे ही चलती हैं, तो सड़क सबसे अलग हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव पे चलते हैं। निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए हुए विकल्पों अक्षरों में विषम चुनिए। तो विषम कैसे चुनेंगे? एफ हो गया, क्यू हो गया और एक्स हो गया। तो इसमें देखिए पाँच पहले जोड़ा है, फिर छः जोड़ा है, फिर सात जोड़ा है, फिर पाँच छः सात, फिर पाँच छः आठ जोड़ दिया। ये वाला जो सी वाला है वो अलग हो गया है, मतलब ये ए बी सी डी का जो क्रम होता है ए बी सी डी, तो मतलब ये दो दो छोड़ छोड़ के या पाँच पाँच छोड़ छोड़ के छः छः छोड़ छोड़ के ऐसे मतलब क्वेश्चन आया है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लीजिए। यहाँ पे पूछ रहा है इसमें आयत कितना है। आयत उसे कहते हैं जिसकी लंबाई और वो चौड़ाई एक दूसरे के समान होती है, मतलब आपस की भुजाएं एक दूसरे के बराबर होती है, उसे आयत कहते हैं, उसे आयत कहते हैं। तो ये क्वेश्चन में आयत कितना है, एक हो गया, दो हो गया, इन दोनों को मिलाएंगे तीन हो जाएगा, इन दोनों को मिलाएंगे यहाँ से चार हो जाएगा। तो यहाँ आपको ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे आप टिक मार सकते हैं कौन सा सही है। तो इसका पूरा यहाँ पे उत्तर के साथ आपका डी वाला सही दिया है, यानी दस पूरे इसमें आयत बनेंगे, ठीक है। आप देख भी सकते हैं कैसे बनेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आपका थर्टीन साइड में, ठीक, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्न प्रश्न आकृति में दिखाए गए आकार कागज के अनुसार इस कागज को यदि मोड़ के हम काटते हैं तो कौन सा चित्र बनेगा। यदि ये कागज है हम फोल्ड करते हैं इसको, तो कौन काटने के बाद यहाँ पे बीच में यदि दो बिंदी काट देते हैं और खोलेंगे तो कैसा चित्र बनेगा। आप इसे एग्जाम्पल के रूप से किसी पेज पे प्रैक्टिस मार सकते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। यहाँ पे जो जेड का अपोजिट है वो क्या होगा, तो जेड का अपोजिट यहाँ पे के हो जाएगा। सभी को मालूम है जो लीडो होता है उसकी गोटी होती है, उसी तरह ये भी है और आपको बैठा लेना है। यहाँ पे एन का अपोजिट एस हो जाएगा, टी का अपोजिट आर हो जाएगा, ऊपर का ये नीचे होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी के, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। यहाँ पे मिरर की तरह आपको दिखाना है कि इसका अपोजिट क्या होगा। ये एक नीचे मिरर लगा है और लिखा है T R I U M B P H twenty one, इसका उल्टा क्या होगा, तो इसका उल्टा आपका हो जाएगा सी, यहाँ पे सी देख सकते हैं, इसका उल्टा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ कह रहा है दी हुई आकृति में सतह कितनी है, मतलब इसकी पूरे सरफेस कितना है, तो इसका सरफेस है पूरा डी, यानी पी, यानी यहाँ पे दस इसके टोटल सरफेस है, ऊपर नीचे बाएं दाएं सब आपको जोड़ना है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दी हुई आकृति में से उसे चुनिए जिससे मैच हो रहा है। ये आकृति इन चारों फिगर में से किसमें मैच हो रही है? रीजनिंग का बहुत ही आसान क्वेश्चन होता है, टफ नहीं होता है, डरिएगा मत। तो ये आकृति इसमें से सी में मैच हो रही है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सेम ऐसा ही बन रहा है, ठीक, ये सी में मैच हो रही है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे देखते हैं। यहाँ पे फिफ्टीन पे निम्नलिखित विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए अक्षरों से प्रयोग करके बनाया जा सकता है। ये जो शब्द दिया है उससे प्रयोग करके इन चारों में से क्या बनाया जा सकता है? तो इन चारों में से आपका जो ये है बी आपका बनाया जा सकता है, T O N G E R, इनमें वो शब्द है भी, ठीक, ये इसमें बनाया जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आप देख सकते हैं, वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों में से संबंधित बताता है, यानी सोना, कार्बन, धातु, इन सब का जो ग्रुप है वो कौन बनाता है? तो इन सब का ग्रुप जो है आपको वो डी बना लेता है। डी कैसे बनाता है? सोना और धातु, धातु के अंतर्गत ही सोना आता है, उसके बाद कार्बन अलग हो जाता है, तो ये इसका आंसर हो गया डी। यहाँ पे देख सकते हैं कार्बन अलग हो गया है और धातु ये बड़ा है और सोना उसके अंदर है, ठीक है, यहाँ पे आपने देख लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन एक देख लीजिए। चलिए यहाँ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देख लीजिए। नीचे दिए गए कुछ कथन है, कथन के हिसाब से आपको आंसर देना है। यहाँ पे कथन है कुछ कलम गोल हैं, ये जो कलम है वो गोल हैं, ठीक, और सभी गोल काले हैं, और जो सभी गोल हैं वो काले हैं, ठीक, उसी हिसाब से आपको यहाँ पे निष्कर्ष दिया है वो बताना है। तो यहाँ निष्कर्ष है सभी काले कलम हैं, कुछ गोल कलमे हैं, सभी गोले कलमे हैं, तो उस हिसाब से आपको ये फिगर बनाना है, और फिगर जब भी बनाएंगे तो आपको यहाँ पे साफ दिख जाएगा, उसका आंसर हो जाएगा आपका बी, केवल निष्कर्ष दो सही है, ठीक है। अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आता है तो कमेंट कीजिए, हम आपको ज़रूर आपका डाउट क्लियर करने का प्रयास करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दी गई हुई आकृति में भारतीय क्रिकेटर व्यापारी में संबंध बताइए। क्रिकेटर, भारतीय और व्यापारी, इनमें तीनों में कॉमन क्या है? तो कॉमन क्या हो जाएगा आपका बी हो जाएगा, तेईस नंबर कॉमन है। इनमें आप देख सकते हैं ये जो तेईस है वो तीनों में आ रहा है, ठीक, तो तेईस वो तीनों में आ रहा है, कॉमन है। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे देख सकते हैं, निम्न में से ये जो गायब है, यहाँ पे जो हैशटैग लगा है ऐसे क्वेश्चन मार्क, यहाँ पे क्या होगा, तो ये कैसे होगा, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे कैसे इसका मतलब पैटर्न अरेंज किया गया। सात प्लस चार गुणे चार, सात प्लस चार गुणे चार, यहाँ पे हो गया अट्ठासी, पाँच प्लस छः गुणे ग्यारह, पाँच प्लस छः, इन दोनों को जोड़ दिया गया है, साइड का दोनों जोड़ के बीच वाले से गुणा कर दिया है, आ गया। साइड का दोनों जोड़ के बीच वाले से गुणा कर देंगे तो आपका भी आ जाएगा चौरासी आएगा, इसका आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब मैथ का भी क्वेश्चन धीरे धीरे आ रहा है रीजनिंग के बाद। यहाँ पे क्या रहा है, देखिए एक ऐसा ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन आता है, जे पी का पुत्र है, क्यू आ पी क्यू की बहन है, एम जो है वो पुत्र है क्यू का, एम पी किससे सम प्रकार का संबंधित है। एक क्वेश्चन फिर से पढ़ देता हूँ, जे पी का पुत्र है, पी क्यू की बहन है, क्यू एम का पुत्र है, एम पी से किस प्रकार संबंधित है। तो यहाँ पे ये पैटर्न देख रहे हैं, उसी प्रकार से आप बनाएंगे और इस हिसाब से आपका डी माता अथवा पिता के संबंधित से संपर्क है इसका, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कथन निष्कर्ष का ये भी एक क्वेश्चन है, इसे भी आप देख लेंगे। कथन निष्कर्ष का बहुत आसान होता है, वो आपको अपने लॉजिक माइंड से ही करना पड़ता है, ठीक। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन देख लीजिए ब्लड रिलेशन से। अनिल सुमन का पति है जो कि पंकज की पुत्री है। राहुल सुमन का एकमात्र भाई है। अनिल राहुल से किस प्रकार संबंधित है? यहाँ पे देख सकते हैं इसका हो जाएगा सी, भाई से संबंधित है। और इसका यहाँ पे सॉल्यूशन उत्तर देख सकते हैं आप, वीडियो को रोक के भी देख सकते हैं आराम से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अब धीरे धीरे मैथ का आ चुका है। यहाँ पे पहला मैथ का स्टार्ट हो गया है। रोहित तथा मोहित का वर्तमान आयु 48 और 32 वर्ष है। 12 वर्ष पूर्व रोहित तथा मोहित की आयु का अनुपात क्या था? तो यहाँ पे सॉल्व करने का पैटर्न ये है, यहाँ पे बारह माइनस अड़तालीस माइनस बारह और बत्तीस माइनस, दोनों में से बारह बारह माइनस कर देंगे, बटा में कर देंगे और उनको कटा देंगे तो नौ दशमलव पाँच या नौ संबंध पाँच आपका बी आंसर सही होगा। चलिए यहाँ पे रीजन का एक और देख लीजिए। यहाँ पे कह रहा है कि यदि पेज को इस प्रकार से मोड़ा जाए तो इसकी अगली दिशा क्या होगी। पेजों को घुमाया जा रहा है और बताया जा रहा है कि बताइए अगली दिशा कौन सी इसमें गलत है या सही है। तो आपको इसमें बताना है बी, और बी किस लिए गलत है वो आपको यहाँ पे, जबकि अन्य आकृतियाँ उससे भिन्न है, अलग है, ठीक है, क्योंकि इसमें दो है, यहाँ पे इसमें एरो दो है और सभी में सिंगल सिंगल एरो है, इसलिए इससे अलग है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर यहाँ पे देख सकते हैं ए तथा बी तथा सी किसी का कार्य को क्रमशः बारह, अड़तालीस, चौबीस दिन में करते हैं तो ए बी सी तीनों मिलकर दो तिहाई हिस्से को कितने दिन में करेंगे। तो यहाँ तीनों का हल के साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसे लगाया है इस सवाल को, ठीक है, और इसका आंसर हो जाएगा आपका ये, ठीक। इस क्वेश्चन को आपको रोक के भी पढ़ सकते हैं, इतना टेंशन लेने की बात नहीं है अगर आपको समझ में नहीं आता है तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 25 रीजनिंग का और क्वेश्चन नंबर 26 मैथ का। यहाँ पे रीजनिंग का चार, नौ, उन्नीस और थर्टी नाइन के आगे क्या आएगा, तो इसमें दो का गुणा है एक जोड़ा है, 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 उस हिसाब से आपका आंसर बी सही होता है, ठीक है। चलिए देख लीजिए अगर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। रीजनिंग का ये क्वेश्चन थोड़ा देखें भिन्न था, ठीक। यहाँ पे आकृति को देख लीजिए, ये आकृति ऐसी बनी है, फिर ऐसी बनी है, फिर ऐसी बनी है, फिर ऐसी बनी है, फिर नेक्स्ट आकृति क्या होगी वो आपको इसमें बताना रहता है, चुनना रहता है, ठीक है। तो ये मैं आपको पैटर्न दिखा रहा हूँ क्वेश्चन कैसे आते हैं। साथ ही साथ में यहाँ पे भी क्वेश्चन देख सकते हैं क्या है, यहाँ पे लिखा है कि एक शब्द को दर्शाया गया है किसी नंबर से और बताइए उसी दर्शाए हुए शब्द में रस्ट का नंबर क्या होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं एफ एल ओ सी के, इन सभी के स्थानों को नंबर को रख के जोड़ दिया गया है, उसी तरह इसे भी रख के जोड़ दिया गया है, उसी तरह रस्ट के भी स्थानों को रख के जोड़ दिया जाएगा तो आपका आंसर हो जाएगा डी सेवेंटी एट, ठीक है। यहाँ पे चित्र देख सकते हैं रीजनिंग का जो घुमाऊ चित्र है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। यहाँ पे उसी तरह कूट भाषा में ये भी लिखा है, किसी कूट भाषा में साइंस को ये कहते हैं तो फैबुलस को क्या कहेंगे। तीन तीन प्लस माइनस प्लस माइनस तीन प्लस माइनस प्लस माइनस ऐसे करके किया है, आप देख सकते हैं आराम से वीडियो रोक के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे रीजनिंग का पैटर्न यहाँ पे सेट करना है कि अगला पैटर्न इस खाली बॉक्स में क्या होगा, इन चारों में से आपको सेलेक्ट करना है। पहले ये नीचे है, फिर ऊपर है, फिर नीचे है, फिर ऊपर है, बीच में आ गया, फिर यहाँ पे बाएं साइड में आ जाएगा, ठीक। इसका आंसर हो जाएगा सी। चलिए नीचे देखिए, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा आधिकारिक परिवार के परिभाषा सर्वाधिक निकट है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, सिगरेट उद्योग, मतलब हर परिवार में देखा जाए तो आसपास के लोग इसका सेवन करते हैं। चलिए नेक्स्ट आप क्वेश्चन देख सकते हैं।
चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं और साथ ही साथ अब जनरल नॉलेज के कुछ क्वेश्चन आने वाले हैं जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ तक तो हमने रीजनिंग की बात करी। देखिए यहाँ पे ये पहला जनरल नॉलेज का क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। कौन सी एजेंसी म्यूचुअल फंड के लिए विनामत में भर्ती कार्य करती है? तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, I D I D, ठीक, I D I D. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो यहाँ पे बैंकों से संबंधित है, ठीक है। बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष किया गया था? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष किया गया था? तो 1921 में किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सर्वप्रथम किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में वंदे मातरम लोगों ने लोकप्रिय गीत गाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा स्वदेशी आंदोलन में सबसे पहले ये गीत को गाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन, कौन सा एक स्थान दिल्ली सल्तनत पे आपातकालीन राजधानी थी? ये इसका एक ए देवगिरी आपातकालीन राजधानी थी। सामाजिक समझौता सिद्धांत को प्रेरणा, मतलब सिद्धांत को प्रेरणा कौन दिया था? मतलब तो ये डी सभी लोगों ने किया था, ठीक, उस समय मिली भगत थी। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अढ़ाई दिन की झोपड़ी किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, राजस्थान में स्थित है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा दिल्ली में विधानसभा की स्थापना की गई थी? तो संशोधन नंबर डी इसका हो जाएगा बी, सिक्सटी नाइनवें संशोधन में की गई थी। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में किस चीज़ का बताया गया है? तो इसमें डी संवैधानिक संशोधन की संसद की शक्ति के बारे में बताया गया है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं। कश्मीर के पूर्वी सीमा कौन सी है? पूर्वी सीमा है यहाँ पे डी हो जाएगा, लद्दाख क्षेत्र वाला पूर्वी सीमा है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे कौन सा हड़प्पा स्थान हरियाणा में स्थित है? तो इसका हो जाएगा बी, रांची खाड़ा वाला स्थान।
जलपाईगुड़ी नदी में किनारे पर स्थित है, ठीक, तो जलपाई इसका सी होगा ताप्ती, तास, तीस्ता, तीस्ता नदी, ठीक। दिल्ली के खाज, यहाँ पे हाज खाज क्षेत्र चोर मीनार, चार मीनार की दीवार बनवाई थी, किसने बनवाई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, यहाँ पे अलाउद्दीन खिलजी ने, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये तो जनरल नॉलेज का आप क्वेश्चन देख सकते हैं कैसा है, मनुष्य का नाखून किसके बना होता है, तो डी यहाँ पे कैरोटीन, कैरोटीन से, ठीक। ये तो आपने देख लिया कोई इसका सिलेबस जो वो था आपने। अब जनरल साइंस के कुछ क्वेश्चन आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे पूछ रहा है केमिस्ट्री का क्वेश्चन आ चुका है और फिजिक्स का, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे एक, यहाँ पे ये है ऊर्जा का शक्ति हाफ एम यू स्क्वायर, ये पोटेंशियल एनर्जी का स्क्वायर है, नहीं काइनेटिक एनर्जी का सूत्र है, और पोटेंशियल एनर्जी का U equal to M G H हो जाता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक गौविक सक्रिय गैस है? राइपोफोरा, ठीक। निम्नलिखित में से चलिए यहाँ पे तापमान किसे डिग्री से मतलब वो होता है, तो यहाँ पे ए थर्मोटेस्ट। वायु गुणनखल सुचालक है, तो इसमें हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। वैसे भी आप टेंशन मत लीजिए, आपको क्वेश्चन पेपर नीचे दे दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सेम वैसे वो बाल दिवस कब मनाया जाता है, 2017 में छत्तीसगढ़ में, इसका आयोजन कब शुरू हुआ था, ये हो गया आपको। यहाँ पे आंकड़ा सतह विश्व कप का आयोजन कहाँ हुआ था, ये आपका करंट अफेयर से कुछ क्वेश्चन हो गया। करंट अफेयर के भी कुछ क्वेश्चन रहेंगे, तो इससे आपको डरना बिल्कुल नहीं है। और साथ ही साथ में यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं यदि आपको कोई क्वेश्चन साफ नहीं दिखता है या साफ नहीं सुनाई देता है तो। भारत सरकार द्वारा जेम पोर्टल में संबंधित क्या है, ये थोड़ा लेंथी क्वेश्चन है तो पढ़ने में थोड़ा वो लग रहा है, तो मैं आपको सारा स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ जो शुरू में था। मैंने अपने तरफ से आपको बहुत प्रयास किया बताने के लिए। आप यहाँ देख सकते हैं मैथ का कुछ क्वेश्चन है, सिलेबस मैथ का आप देख लीजिए, मैथ का देखिए तो जाइएगा। अगर आप यहाँ तक वीडियो को बने हैं तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा, क्योंकि हम भी थोड़ा बहुत आप लोग के प्रयास करते हैं कि हर एग्जाम की तैयारी आपको करा सकते हैं, हर एग्जाम का क्वेश्चन पेपर आपको दे सकें, ठीक है। तो मैथ का क्वेश्चन देख लीजिए कैसा है, यहाँ पे अंडर रूट में दिया है, इसका मान बाहर निकालना है, इसको हल करना है, मान निकालना है। साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हैं ये बटा में दिया है, ठीक, को ये भिन्न को चेंज करना है। यहाँ पे देख सकते हैं, चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लीजिए। आयु से संबंधित प्रश्न है, यहाँ पे परसेंटेज से संबंधित प्रश्न है, यहाँ पे एसआई से संबंधित प्रश्न है आपका, ठीक। यहाँ पे आपका सीआई से संबंधित प्रश्न है, ठीक। यहाँ से आप देखते हैं कि यहाँ पे पर छूट डिस्काउंट से संबंधित आपका प्रश्न है, ये डिस्काउंट का चैप्टर पढ़ लीजिएगा। चलिए यहाँ पे दिखा देते हैं और क्या है, किस चीज़ यहाँ पे सर्किल सरकमफ्रेंस यानी सर्किल से भी संबंधित है, उसे भी पढ़ लीजिएगा, ठीक। चलिए यहाँ पे देखते हैं और कौन सा संबंधित प्रश्न है।
तो दोस्तों यहीं तक था। अगर यहाँ तक वीडियो देखें तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों में, ताकि आपने यहाँ पे थोड़ी सी भी हेल्प हुई है तो हम चाहते हैं प्लीज़ हमारी मदद कीजिए इस चैनल को ग्रो करवाने में, ताकि आपको हर एक क्वेश्चन हम ढूंढ ढूंढ कर खरीद कर आपको क्वेश्चन देंगे और यूट्यूब पे डालेंगे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो यहाँ तक वीडियो देखें तो प्लीज़ लाइक करके ही जाइएगा।